कांग्रेस ने बुधवार को ऐलान किया है कि अगर केंद्र में उनकी सरकार बनी तो वो हर गरीब परिवार की किसी एक महिला को साल में 1 लाख रुपए देगी। पार्टी ने 2019 के चुनावी घोषणा पत्र के अहम ऐलान न्याय एनवाईए यानी न्यूनतम आय योजना की राशि को बढ़ाते हुए यह आश्वासन दिया है। कांग्रेस ने 2019 के चुनाव के दौरान देश के 5 करोड़ परिवारों को हर महीने 6000 यानी बहत्तर हजार रुपए सालाना की आर्थिक मदद देने का ऐलान किया था। पार्टी ने इस बार अपने पुराने वादे के तहत किए गए ऐलान की राशि बढ़ाकर 1 लाख रुपए सालाना कर दी है। अब यह राशि परिवार की किसी महिला सदस्य को मिलेगी। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने बुधवार को एक वीडियो जारी करके यह बताया। वहीं rahul gandhi ने महाराष्ट्र के धुले में महिलाओं की एक रैली को संबोधित करते हुए 5 महिला न्याय गारंटी देने का वायदा किया। इसकी पहली गारंटी महालक्ष्मी गारंटी होगी, जिसमें गरीब परिवार की महिला सदस्य को साल में 1 लाख रुपए मिलेंगे। कांग्रेस ने केंद्र सरकार की नौकरियों में महिलाओं के लिए 50% आरक्षण देने का भी वादा किया है।